वेल, आपने बहुत बार लोगों से एडवाइस सुनी होगी कि भाई Mutual Funds में invest करना शुरू कर दो। आप टीवी पर भी एड सुनते हैं, एड्स आती हैं कि भैया Mutual Fund सही है। अब Mutual Funds होते क्या है, पहली बात तो बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता। और जब ये भी समझ आ जाता है कि Mutual Funds क्या होते हैं, अगर आपको नहीं पता तो डेफिनेटली एक शॉर्ट में मैं आपको बताऊंगा Mutual Funds क्या होते हैं, पर एक थोड़ी सी नेक्स्ट लेवल की इंफॉर्मेशन जो होनी ज़रूरी है वो लोगों को नहीं होती है, जो कि आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली है। पहली चीज़ तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, इनफैक्ट आप अपनी Financial प्लानिंग करना चाहते हैं, ये वीडियो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। हम बिल्कुल बेसिक लेवल की एजुकेशन से लेकर आपके लिए जो एक्चुअल में ज़रूरी है Financial नॉलेज, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। So this video is highly important. एक तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, दूसरी चीज़ अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए जिससे आने वाली एक भी वीडियो आप मिस ना करें। अब Mutual Fund, इसका मतलब क्या होता है? देखिए, इससे पहले जब हमने फंडामेंटल एनालिसिस सीखी थी, हमने बात करी थी कि आप Stocks को खुद से फिल्टर आउट कर सकते हो कि कौन से Stocks investment के लिए ठीक हैं, कौन से Stocks investment के लिए ठीक नहीं है। उसके बाद हमने ये भी बात करी थी कि आप चाहें तो Stocks के अंदर भी SIP कर सकते हैं, सिस्टमैटिक Investment प्लानिंग, कि आप महीने की एक डेट पे एक ही स्टॉक पे हर महीने invest कर रहे हैं। अब ये तो हो गया एक स्टॉक में invest करना। अब Mutual Fund क्या होते हैं, यहां पर Mutual Funds के अंदर आपका पैसा जो है वो थोड़ा सा डाइवर्सिफाई हो जाता है। अब डाइवर्सिफाई भी अलग-अलग तरीके से होता है। अलग-अलग तरीके क्या है, एक तो debt mutual funds होते हैं, आपने सुना होगा, एक equity mutual funds होते हैं, तीसरे तरीके के आपने सुना होगा हाइब्रिड Mutual Funds होते हैं। तो अब ये चीजें क्या है, what is debt, equity and hybrid. सबसे पहले एक बार मैं आपको इक्विटी समझा देता हूं कि एक बार तो मैंने आपको बताया कि एक स्टॉक के अंदर आप SIP कर रहे हैं। दूसरा क्या है कि अगर मुझे मल्टीपल Stocks के अंदर अपनी investment करनी है, वो हो सकता है मेरी SIP हो, हो सकता है वो मेरी लमसम हो। अब अगर आप कहते हैं कि मुझे investment करनी है Stocks के अंदर, तो आप Stocks के अंदर भी investment कर सकते हैं, और मल्टीपल Stocks के अंदर करनी है तो आप equity mutual funds को भी चूज कर सकते हैं। अब equity mutual funds के भी कई सारे पार्ट होते हैं, आप ये टर्म्स जनरली सुनेंगे, नहीं सुनी तो भी एक एक करके सबको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं कि भैया एक लार्ज कैप फंड्स होते हैं, एक मिड कैप फंड्स होते हैं, एक स्मॉल कैप फंड्स होते हैं, एक आपका मल्टी कैप फंड्स होते हैं, एक आपका flexi cap funds होते हैं। अब लोग कंफ्यूज बहुत होते हैं, पर मैं आपको बहुत ही आसान लैंग्वेज में एक एक करके सबको समझाने वाला हूं। इनफैक्ट ये डेट और हाइब्रिड क्या होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए, लार्ज कैप फंड्स क्या होते हैं? कैप मतलब होता है मार्केट कैप। उस स्टॉक की, जब भी आप किसी स्टॉक में investment करते हैं, आप मार्केट कैप देखते हैं। अब मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बताया था, इंडिया के अंदर दो इंडेक्स हैं, एनएसई, बीएसई। एनएसई की टॉप 50 कंपनी से मिलकर बना है निफ्टी। तो निफ्टी के अंदर जो टॉप 50 कंपनीज हैं वो किस बेसिस पर हैं? जिनका मार्केट कैप सबसे ऊपर है। अब लार्ज कैप कंपनीज बेसिकली कौन सी कंपनीज हो गई? आप कह सकते हो सिंपली वो कंपनीज हो गई इंडिया की top 100 companies by their market cap. तो अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भैया हमें लार्ज कैप फंड में invest करना है। अब अगर कोई mutual fund, अब ये mutual fund क्या होता है, अभी ये आपको समझ आ गया मल्टीपल जगह पे investment हो रही है, पर इसके अंदर investment किस तरीके से होती है? आप किसी स्टॉक को डायरेक्टली पैसा नहीं दे रहे। अब अब आप क्या करते हो, यहां पर एक कंपनी होती है जिसे हम एएमसी बोलते हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी। सिंपल सी एएमसी का मतलब ये होता है। और ये अपना एक फंड शुरू करती है जिसे हम mutual fund बोलते हैं। अब इस फंड का एक मैनेजर होता है जो कि एक पढ़ा लिखा इंसान होता है और उनका एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस और ट्रैक रिकॉर्ड होता है और इनके पास एक अच्छी टीम भी होती है। अब इस कंपनी की पहले आपको ये समझना जरूरी है, आपकी कमाई तो बाद में होगी, पहले आपको ये समझना है इस एएमसी की कमाई कैसे होती है। हर कंपनी, आप बड़ी बड़ी कंपनीज की बात कर लीजिए, आप एसबीआई की बात कर लीजिए, आप कोटक की बात कर लीजिए, आप आईसीआईसीआई की बात कर लीजिए, आप क्वांट की बात कर लीजिए, ऐसी मार्केट में बहुत सारी कंपनीज हैं जो अपनी अलग अलग mutual funds रन कर रही हैं। अब जो एएमसी है वो कमाती कब है? जब कोई उसके फंड के अंदर पैसा डालता है। अब आप भी किसी mutual fund में पैसा लगाएंगे तो आप क्यों लगाएंगे, ये इंपॉर्टेंट है। और आप जब पैसा लगाएंगे इस एएमसी को क्या मिलना है? ये एएमसी 0% से लेकर, जीरो तो कोई नहीं करता बट एक एग्जांपल की बात है, 0% से लेकर 2% की फीस चार्ज करती है। अब ये फीस का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है, अब अगर आपने किसी एएमसी को 1 लाख रुपया दिया तो अगर किसी ने 2% काट लिए तो investment कितने की हुई? 98,000 की हुई। और ये 2,000 रुपए किसके हो गए? ये एएमसी के हो गए। अब आप अकेले तो हो नहीं जिसने 1 लाख रुपए लगाया होगा। मान लेते हैं उस एएमसी के पास ऐसे 10,000 लोग हैं, तो आप उसकी कमाई समझ सकते हैं 10,000 इंटू टू थाउजेंड, क्योंकि इन फंड मैनेजर्स की सैलरी निकलनी है, एएमसी को भी कमाना है, तो उनका मेन पर्पस क्या है कि आपको रिटर्न तो देंगे जो देंगे, बट उन्हें आपसे ये फीस चार्ज करनी होती है।
अब दो परसेंट बहुत हायर साइड पे है, आप ज़्यादातर केस में देखोगे एक परसेंट के आसपास की फीस चल रही है, तो एक परसेंट से कम हो सकता है अच्छी हो, कभी-कभी ये ज़्यादा भी ठीक हो सकती है। इसके ऊपर हम डेफिनेटली अभी बात करने वाले हैं, एनालिसिस करने वाले हैं। पर आपको ये समझना ज़रूरी था कि जब आप mutual fund में investment करते हो, आप एएमसी को पैसा देते हो, और एएमसी को जब आप पैसा देते हो तो आपका एक mutual fund के अंदर पैसा लगता है जो कि एक mutual fund मैनेजर से संभाल रहा है, देख रहा है। अब क्योंकि ये एक्सपीरियंस लोग होते हैं, इन्हें पता है कि पैसा कहाँ लगाना है। अब जब हम लार्ज कैप की बात कर रहे हैं, देखिए इंडिया के अंदर सेबी है, एमफी है, तो ये बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि कंट्रोल करती हैं कि आपका पैसा खराब ना हो, आपके साथ कोई धोखाधड़ी ना हो। बट फिर भी आपको अपना दिमाग लगाना है। अब अपना दिमाग आप कैसे लगाओगे उसके लिए आप ये वीडियो डेफिनेटली देख रहे हो। आपको आज ये क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपको अपने गोल के हिसाब से कहाँ पर investment करना है mutual fund के अंदर। तो यहाँ पे इक्विटी के अंदर, इक्विटी मतलब Stock Market में आपका पैसा लग रहा है, उसके अंदर लार्ज कैप की मैंने आपको बताई कि जो कंपनीज जिनका मार्केट कैप ज़्यादा है। अब क्योंकि अगर एक, अ, फंड आपको स्टार्टिंग में, जैसे Stock Market में कोई स्टॉक लिस्ट होता है तो वो अपना आईपीओ करते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। इसी तरीके से एनएफओ होता है mutual fund के केस में, जिसे हम बोलते हैं न्यू फंड ऑफरिंग। सो कोई भी नया फंड आएगा तो वो अपनी न्यू फंड की ऑफरिंग देगा। बट यहाँ पर थोड़ा सा ना अलग है सिस्टम। सिस्टम अलग क्या है, जब भी कोई mutual fund आता है तो यहाँ पे mutual fund किस तरीके से काम करता है, जब आप और बहुत सारे लोग mutual fund को पैसा दे देते हैं, एएमसी को पैसा दे देते हैं, वो आपके बिहाफ पे investment करते हैं और वो आपको अपने फंड की कुछ यूनिट्स दे देते हैं जिन्हें हम एनएवी बोलते हैं। अब ये एनएवी जितनी ऊपर जाएगी उतना हमारा फायदा होगा। पर जब एक mutual fund आके कोई अपना एनएफओ कर रहा है, न्यू फंड ऑफरिंग कर रहा है, तो वो क्या करने वाला है, वो बहुत सारे Stocks में ही तो पैसा लगाएगा और कुछ टाइम बाद जाके उसकी कुछ ग्रोथ आएगी। सो, मेरे हिसाब से it is senseless to invest in NFOs. आपको बहुत सारे mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर्स आके गाइड करेंगे कि भैया एनएफओ में पैसा लगा दो, एनएफओ आ रहा है, एनएफओ आ रहा है, बट उससे होगा क्या, आज आपको जो भी यूनिट्स अलॉट होने वाले हैं कितना परसेंट ग्रोथ आ जाएगी उसमें। तो अभी उस फंड को परफॉर्म तो करने दो जब तक तो कुछ बहुत ही ज़बरदस्त नहीं है। मैं नहीं कह रहा हर बार एनएफओ में invest करना गलत है, पर ज़्यादातर टाइम इट इज सेंसलेस, क्योंकि आप ऑलरेडी कोई अच्छा mutual fund मार्केट में चल रहा है उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखकर, बहुत सारी और चीज़ें देखकर भी उसमें invest कर सकते हो। तो चॉइस आपकी है, देखो पैसा आपका है, मेरा, मेरा पर्पस है सिर्फ गाइड करना। सो ये एनएफओ आपको समझाना ज़रूरी था। अब लार्ज कैप, अ, mutual fund के अंदर जैसे कि गाइडलाइंस होती हैं mutual fund कंपनीज के ऊपर कि आपको एक परसेंटेज, एक certain percent, example large cap है तो आपका मेजॉरिटी पैसा, एग्जांपल के लिए सत्तर अस्सी परसेंट पैसा आपका सिर्फ लार्ज कैप कंपनीज में लगेगा, सिर्फ बीस परसेंट पैसा आप कहीं और लगा सकते हो। सिमिलरली मिड कैप क्या हो गया, मिड कैप कंपनीज।
जिनकी मार्केट कैप लार्ज कैप से थोड़ी सी कम है और थोड़ी सी और कम हो जाए तो स्मॉल कैप। अब एक एग्जांपल मैं देता हूं, लोगों को बड़ा पसंद आता है कि जो लार्ज कैप कंपनीज है ना वो हाथी हैं, ये अपनी हाथी की चाल चलती है, कहीं नहीं जाने वाली। इसका मतलब ये है कि अगर आप लार्ज कैप कंपनीज में पैसा लगा रहे हो तो आपका पैसा डूबने की जो प्रोबेबिलिटी है या आप कह सकते हो रिस्क है, वो बहुत कम है। इसके बाद जो मिड कैप कंपनीज आ जाती हैं, मिड कैप का मतलब क्या है, जिनका मार्केट कैप लार्ज कैप से कम है, यहां पर ये आ जाती है ऊंट। अब ऊंट जो होता है वो हाथी से तो तेज भाग सकता है। इसका मतलब है कि मिड कैप के अंदर प्रोबेबिलिटी है या चांसेस होते हैं कि वो लार्ज कैप की रिटर्न्स को आउट परफॉर्म कर सकते हैं। हर बार करेंगे नहीं करेंगे नहीं पता हमें, बट ज्यादातर टाइम करते हैं। और इसके बाद स्मॉल कैप आ जाता है। अब आप कहोगे स्मॉल कैप में तो भैया घोड़े आ गए, सारा पैसा इसमें लगा देते हैं, पर यहां पर घोड़ों के साथ कुछ गधे भी होते हैं, तो यहां पर आपका रिस्क बढ़ जाता है। देखिए ये लार्ज कैप में रिस्क कम है, मिड कैप में रिस्क लार्ज कैप से ज्यादा है और स्मॉल कैप के अंदर रिस्क लार्ज कैप और मिड कैप दोनों से ज्यादा है। पर जितना ज्यादा रिस्क है उतने ज्यादा रिटर्न्स की भी प्रोबेबिलिटी है, पर ओवर द ईयर्स। अभी बस मुझे आपको यही समझाना है, क्लैरिटी दे दूंगा, आपको मजा आ जाएगा। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ, वैसे तो आपको लार्ज कैप कंपनीज के अंदर पैसा लगाने की जरूरत नहीं है जब तक एक्सपेंस रेशियो बहुत कम ना हो। अभी मैं इसके बारे में बताऊंगा आपको, थोड़ा सा टाइम जरूर लूंगा, पर कंसेप्ट ऐसे क्लियर होने चाहिए ना कि क्रिस्टल क्लियर। किसी और से भी आप बात करो ना तो सामने वाले को लगे यार किसी एक्सपर्ट से बात कर रहा हूँ, क्योंकि आपको जो नॉलेज मिल रही है ना, ज़्यादातर लोग जो Mutual Funds में invest करते भी हैं उन्हें भी नहीं पता होता है सब कुछ। तो आपको पता लगेगा, आपकी नॉलेज बढ़ेगी और आप डेफिनेटली अपने कुछ पैसे बचा पाएंगे। और वो कुछ पैसे आज बता, बचाने से कंपाउंडिंग की गेम आप समझते हैं, तो कंपाउंडिंग ओवर द ईयर्स वो कुछ पैसे करोड़ों रुपए का डिफरेंस क्रिएट कर देती है। वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सो यहाँ पे मैंने आपको बोला लार्ज कैप में बेसिकली आपको invest करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, उससे भी बेटर ऑप्शन हमारे पास है। अब वो क्या होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो थोड़ी सी वीडियो है लेंदी, बट आपको समझना ज़रूरी है। अब इसके बाद ये मल्टी कैप क्या है? मल्टी कैप का मतलब होता है कि कंपनीज लार्ज कैप में भी invest करेगी, मिड कैप में भी करेगी, स्मॉल कैप में भी करेगी। पर यहाँ पे गाइडलाइंस होती हैं, जो मल्टी कैप कंपनी है उसे बताना पड़ेगा कि कितना पैसा कहाँ, कितना पैसा लार्ज कैप में, कितना पैसा मिड कैप में, कितना पैसा स्मॉल कैप में। और फिर आ जाती है flexi cap कंपनीज कि उन्हें बताने की जरूरत नहीं है, उनको लगेगा कि कोई स्मॉल कैप कंपनी बहुत अच्छा कर रही है तो पैसा ज़्यादा उसमें लगा दिया, फिर बाद में उन्होंने लार्ज कैप में लगा दिया, तो यहाँ पे वो बहुत ईजिली शफल कर सकते हैं। सो ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग थी जो आपको होनी ज़रूरी है। इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ें, अब डेट फंड्स क्या होते हैं? डेट फंड्स बेसिकली सेफ होते हैं इन, अगर आप कंपेयर uh, करेंगे in comparison to equity funds, क्योंकि इक्विटी के अंदर आपका पैसा Stock Market में लग रहा है डायरेक्टली, थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है, क्योंकि Stock Market में कुछ भी हो सकता है, क्रैश आ गया, हो सकता है आपको देखिए यार रिटर्न्स तो बहुत अच्छी नहीं आ रही हैं, बट जब मार्केट बूम करती है तो बहुत अच्छी रिटर्न्स भी आती हैं। पर डेट फंड्स के अंदर क्या होता है कि आपको कंपैरेटिवली एक सेफ्टी मिलती है, बट कि आपको डेट फंड्स में पैसा लगाना चाहिए? यहाँ पे आंसर होगा टाइम होराइजन। तो इसके ऊपर जस्ट अभी मैं बात करने वाला हूँ। एंड फाइनली हाइब्रिड का मतलब क्या होता है? हाइब्रिड के अंदर कई तरीके के फंड्स आ जाते हैं। ज़्यादातर लोग हाइब्रिड को ये समझते हैं कि हाइब्रिड का मतलब हो गया इक्विटी प्लस डेट, पर इसके अलावा भी कुछ हाइब्रिड फंड्स होते हैं जो कि अभी मुझे आपको बताने बाकी हैं। सो आई होप यहाँ तक का कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब हम इसके आगे बढ़ सकते हैं। तो अभी कंसेप्ट क्या क्लियर हुआ है कि पहली बात तो mutual fund क्या होता है। mutual fund एक फंड होता है जो कि एक एएमसी, एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी रन करती है। इस फंड का कोई फंड मैनेजर होता है, लोग फंड के अंदर पैसा डालते हैं और उसके बदले में हमें यूनिट्स मतलब एनएवीज मिलती हैं। अब अगर हमें share market के अंदर पैसा लगाना होता है तो या तो हम Stocks के अंदर पैसा लगा के sip कर सकते हैं, या फिर हमें अगर अपने पैसे को डाइवर्सिफाई करना है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम equity mutual fund चूज कर सकते हैं जिसके अंदर हमारे पास मल्टीपल हमारे पास सेगमेंट्स हैं कि हम लार्ज कैप के अंदर, मिड कैप के अंदर, स्मॉल कैप के अंदर, मल्टी कैप और फ्लेक्सी कैप में पैसा लगा सकते हैं। फिर हमारे पास ऑप्शन होता है अगर हमें थोड़ा सा सेफ जाना है जिसमें रिटर्न्स कम मिलती हैं, रिस्क भी कम होता है कंपैरेटिवली, तो हम डेट फंड्स में भी पैसा लगा सकते हैं। और एक हाइब्रिड का भी ऑप्शन होता है जो भी हमें डिटेल में समझना है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ज़्यादातर लोग आपके साथ शेयर नहीं करेंगे, पर मेरा शेयर करना बनता है बिकॉज आप इस क्रैश कोर्स में हैं and I want you to learn everything, right. So अभी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बहुत सारे लोग बात करते हैं, हमने भी बात करी कि भैया जीरो से लेकर टू परसेंट तक कुछ भी हो सकता है। पर एक और चीज़ होती है जिससे एएमसी पैसा कमाती हैं और अगर आपको नहीं पता तो आपको नुकसान हो सकता है, and that is exit load. अब बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं सवाल कि सर आज हम mutual fund में invest कर रहे हैं, ठीक है, हमने investment किया, पैसा बढ़ भी गया, अब हम हमें, हमें अपना पैसा चाहिए, तो क्या पैसा वापस मिल जाता है आराम से? पैसा बिल्कुल आराम से मिल जाता है, दो दिन में आपके पास पैसा आ जाएगा। पर एग्जिट लोड काट के अगर आपका लॉक इन पीरियड से आप पहले पैसा निकाल रहे हो तो एक एग्जिट लोड लगता है, मतलब आपने एग्जिट किया तो आपको एक लोड लगेगा। लोड मतलब अगेन कमीशन। अब ये कमीशन एक परसेंट तो एवरेज है, ये चार परसेंट तक भी हो सकती है, हाँ ये जीरो भी हो सकती है। तो जीरो से लेके चार परसेंट तक एग्जिट लोड लगता है अगर आप mutual funds में investment करते हो और लॉक इन पीरियड से पहले पैसा बाहर निकाल लेते हो। अब एग्जाम्पल के लिए आप कहते हो जी मेरा पच्चीस हज़ार रुपये इकट्ठा हो गया था और आपको छः महीने के अंदर ही आपने वो पच्चीस हज़ार रुपये बाहर चाहिए, तो आपका अगर एक परसेंट का एग्जिट लोड लगा तो आपके ढाई सौ रुपये कट जाएंगे, बाकी के पैसे आपको मिल जाएंगे। सो, ये आपको समझना ज़रूरी है। अब आपको कैसे पता लगेगा एग्जिट लोड कैसे लगता है, एक्सपेंस रेशियो क्या होता है, इसके लिए again will use a screener, तो आपका भी काम आसान हो जाएगा। I will just show you how it works.
सो फॉर एग्जाम्पल अभी मैं यहाँ पे Tickertape यूज़ करने वाला हूँ। सो, आप इसे स्टॉक स्क्रीनिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और अभी हम mutual fund की भी स्क्रीनिंग इसी से करने वाले हैं। And in fact I will show you step by step जो मैंने आपको आज कंसेप्ट्स बताए हैं वो यहाँ पर कैसे आपको दिखेंगे। सो, आप यहाँ पर स्क्रीनर पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे mutual fund स्क्रीनर दिखेगा, मैंने ऑलरेडी खोल रखा है। अब यहाँ पर अगर आप कैटेगरी देखो तो एक जैसे मैंने इक्विटी की बात करी, डेट की बात करी, हाइब्रिड की बात करी, तो हमने तीन बेसिकली बात करी आपसे। अब आप कहोगे कमोडिटी क्या होता है, आप चाहो तो mutual fund के थ्रू गोल्ड में भी invest कर सकते हो। तो ज़्यादातर जो आपको यहाँ पर दिखेगा वो गोल्ड में ही आपका investment हो रहा है, तो आप चाहे तो डिजिटल गोल्ड भी खरीद सकते हो, आपकी चॉइस है। एंड अदर्स के अंदर फिर वो आ जाता है चिल्ड्रन, मैरिज और ये अलग अलग ब्ला ब्ला ब्ला, इसकी हम खुद ही अपने आप से प्लानिंग कर सकते हैं, तो उसकी ज़रूरत नहीं है। सो जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसके ऊपर पहले बात कर लेते हैं। अब मैंने बोला था आपको पता कैसे लगेगा। सो एग्जाम्पल के लिए आपने, आप इंटरेस्टेड है इक्विटी के अंदर, आप इक्विटी के अंदर इंटरेस्टेड हैं और आप कहते हैं जी मैं ना, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कॉन्ट्रा फंड्स होते हैं, लार्ज कैप होते हैं, इंडेक्स फंड्स होते हैं, तो इसके ऊपर भी हमें बात करनी है। अभी एग्जाम्पल के लिए आप कहते हो जी मैं large cap and mid cap दोनों को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो यहाँ पर ऐसे फंड्स आ गए जो लार्ज और मिड दोनों में पैसा लगाते हैं। ओके, तो अब आपने देखा यहाँ पे तो बहुत सारे हैं, कैनरा का है, कोटक का है, एक्सिस का है, एसबीआई का है। अब यहाँ पर आपको एयूएम भी दिख रहा है। एयूएम का मतलब होता है एसेट अंडर मैनेजमेंट, कि कितना पैसा ये लोग अभी संभाल रहे हैं, ठीक है, कितना पैसा ये फंड के अंदर लगा हुआ है, सिंपली मतलब ये है। इसके बाद C A G R, compounded annual growth rate क्या है, तो ये हमें बताता है कि कितने परसेंट रिटर्न इसने दिया है ईयर ऑन ईयर। तो तीन साल का आपको एग्जाम्पल के लिए कोटक के केस में इक्कीस परसेंट का दिख रहा है। अब यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो 0.59 का है, तो एक परसेंट से कम मैं कहूँगा, अभी इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे, तो एक परसेंट से ऊपर भी ठीक हो सकता है, एक परसेंट से कम तो जनरली ठीक ही है। अगर ये 0.59 है तो इट इज़ अ डिसेंट। अब इसके बाद आप देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी, मैं यहाँ पे ऐड फिल्टर करूँगा और मुझे चाहिए, अ, एक second, we want exit load हमें चाहिए, मैं सर्च कर लेता हूँ एग्जिट लोड। ओके, सो जो एग्जिट लोड की मैं बात कर रहा था, यहाँ पर एग्जिट लोड आ गया। अब आपको एग्जिट लोड देखना ज़रूरी है कि अगर आप किसी फंड में एंट्री कर रहे हो, डेफिनेटली होराइजन तो अभी हम बात करेंगे, बट यहाँ पर आप देखिए आपने एग्जांपल के लिए कोटक इक्विटी फंड के अंदर पैसा लगा दिया, एग्जिट लोड एक परसेंट का। अब आप एक फंड देखते हो जो कि एसबीआई का है, large and mid cap fund, जिसके अंदर एग्जिट लोड सिर्फ 0.10 है, तो यहाँ पर आपको एग्जिट लोड कम लग रहा है।
एक्सपेंस रेशियो इसका ज़्यादा है, तो मतलब कंपनी ने तो कमाना है, उसने यहाँ से कमाना हो वहाँ से कमाना हो, तो ये भी देखना ज़रूरी है। अच्छा, एग्जिट लोड आपको दिमाग में तब लाने की ज़रूरत नहीं है अगर आपका होराइजन लॉन्ग टर्म का है, तो फिर ये एग्जिट लोड आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेगा, क्योंकि आपका जो भी लॉक इन पीरियड होगा उससे ऊपर आपकी investment होगी, तो ठीक है। तो ये एक बेसिक चीज़ थी जो मुझे आपको दिखानी ज़रूरी थी कि एग्जिट लोड भी लगता है। और अगर आपको भरोसा नहीं हो रहा मेरी बात पे, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं अभी इक्विटी सिलेक्ट कर लेता हूँ और एग्जिट लोड आप देखिए। So there are companies which charge about two percent on exit load, and if I select even further तो एग्जिट लोड चार चार परसेंट का भी होता है, तो चार परसेंट का एग्जिट लोड लगेगा। एक्सपेंस रेशियो 1.28, तो कंपनीज तो कमा ही रही हैं, फिर वो रिटर्न भी जो भी आपको प्रोड्यूस करके दे रही हैं वो आप देख सकते हो। सो ये देखना ज़रूरी है, इसके लिए मैंने बोला आप स्क्रीनर को यूज़ कर सकते हैं। अब आ, हमें समझना था, यहाँ पे बहुत सारे हैं तो कंफ्यूज नहीं होना, जो चीज़ें बताई आपको वो इंपॉर्टेंट है। एक इंडेक्स फंड्स बताने आपको ज़रूरी है। हमने एक थोड़ा सा आपको हाइब्रिड भी दिखाना था कि what is this hybrid all about, ये हाइब्रिड क्या होता है। तो हाइब्रिड के अंदर आपको जैसे यहाँ पर दिख रहा होगा कि आपको आर्बिट्राज फंड्स मिलते हैं। आर्बिट्राज बेसिकली क्या होता है कि आ, हम ना प्राइस डिफरेंस का फ़ायदा उठाते हैं। पर अभी प्राइस डिफरेंस का फ़ायदा क्या है, एग्जाम्पल के लिए आप रिलायंस का शेयर देखते हो, एनएसई पर भी है, बीएसई पर भी है, बट एनएसई और बीएसई पर आपको कभी दिखेगा यार 50 पैसे का फर्क आ रहा है, सिर्फ 50 पैसे का, तो आपके लिए वो 50 पैसा ज़्यादा नहीं है, बट जब हज़ारों करोड़ से ट्रांजेक्शन हो रही हैं तो वो 50-50 पैसे से भी लाखों करोड़ों रुपए कमाए जाते हैं। तो ये आर्बिट्राज का मतलब ये होता है। मल्टी एसेट एलोकेशन का मतलब होता है कि हम एक जगह पैसा नहीं लगा रहे, मल्टीपल एसेट्स के अंदर लगा रहे हैं। कैपिटल प्रोटेक्शन ये सब बेकार है, तो मैं इसके ऊपर ज़्यादा चर्चा क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि आपको हाइब्रिड में पैसा नहीं लगाना है। तो मेरा मुद्दा ये था। अब करना क्या है, कैसे करना है, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। What you have to do. So सबसे पहले आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा भाई, पहली बात तो आप जब भी invest करेंगे सबसे पहले आपको अपने आप से सवाल पूछना है कि मैं कितने टाइम के लिए invest करना चाह रहा हूँ। अगर आपको टाइम होराइजन क्लियर नहीं है then that is a problem, क्योंकि आपको क्लियरली ये पता होना चाहिए कि कितने टाइम के लिए, वो आप अपना गोल देख के डिसाइड कर सकते हो कि क्या आप किस पर्पस के लिए mutual fund में पैसा लगा रहे हो। हो सकता है वो आपका गोल हो आपकी खुद की शादी करना, हो सकता है वो गाड़ी खरीदना हो, हो सकता है अपने बच्चों की शादी करना हो, हो सकता है घर के लिए पैसे जोड़ना हो, हो सकता है वो बच्चों की एजुकेशन हो। So it can be anything. अब उसके हिसाब से, आपके गोल के हिसाब से, आप मान लीजिए आप कहते हैं आपके बच्चों की शादी के लिए, so you have a big horizon, probably let's say twenty years, twenty five years, तो ये बड़ा होराइजन हो गया। आप कहते हैं मेरा गोल है मेरा रिटायरमेंट, तो आपको क्या रिटायर तो यार मैं तीस साल के बाद होऊँगा, तो आपका गोल तीस साल हो गया।
यहाँ पे गोल के अकॉर्डिंग टाइम डिसाइड करना बहुत जरूरी है। आप कहते हैं यार पांच साल के अंदर मुझे कम से कम एक करोड़ रुपया चाहिए, ओके, तो आपका जो टाइम है वो पांच साल हो गया। उस एक करोड़ रुपए का आप क्या करोगे ये डिपेंड करता है। तो आप कह सकते हो मुझे घर के लिए लगाना है या whatever it can be. So ये आपका टाइम ड्यूरेशन आपको पता होना जरूरी है। क्यों? क्योंकि टाइम से बहुत कुछ बदल जाता है मेरे भाई। ये वक्त जो है ना, ये कंपाउंडिंग के लिए सबसे बड़ी चीज है। इसके बाद आता है रिटर्न्स। तो लोग रिटर्न्स की बहुत बात करते हैं कि कितना रिटर्न्स मिलेंगे। मैं कहता हूं कितने टाइम के लिए पैसा लगाओगे। तो आप जितने टाइम के लिए invest करने वाले हो उससे बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है। एंड फाइनली हमें रिस्क तो देखना ही है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जितने लॉन्ग टर्म के लिए जाओगे आप, मैं आपको एक बात यहाँ पे बताना चाहूँगा, आपको कुछ नहीं आता, you have zero knowledge let's say. मैं कहता हूँ आप आंख बंद करके किसी भी mutual fund में पैसा लगा देते हो, आपको कुछ नहीं पता। अगर आपका टाइम होराइजन ज़्यादा है तो हर mutual fund आपको पैसा कमा के देगा, हर mutual fund में पैसा बनता है। ऐसा कोई mutual fund नहीं है इसमें पैसा नहीं बनता। अब वो हम अभी इक्विटी की बात कर रहे हैं, आप अगर debt mutual funds की भी बात करोगे, डेट में तो आपको शॉर्ट ड्यूरेशन में भी पैसा बनता है। सो डेट पे भी मैं फोकस नहीं हूँ ज़्यादा, क्योंकि आपके जो गोल्स मीट कराने हैं वो यहीं से हो जाएंगे। तो डेट आप बेसिकली तब कंसीडर करना जब आपका टाइम होराइजन दो साल के आसपास का हो। अगर आपका टाइम होराइजन दो साल से ज़्यादा है ना तो सिर्फ इक्विटी, और दो साल से कम है तो आपके पास और भी ऑप्शंस होते हैं। तो debt mutual funds only then you consider, otherwise you consider equity. अब अगर आप इक्विटी पे फोकस्ड हो और आपका टाइम होराइजन दो साल से ज़्यादा का है, तो अब हमें बात समझनी है, दो साल से ज़्यादा आप क्या चाह रहे हो, आप कितना टाइम हो गया, टाइम क्लियर हो गया, दो साल से ज़्यादा कुछ भी आप बोल सकते हो, दो हो गया, पाँच हो गया, दस हो गया, बीस हो गया, तीस हो गया। उसके बाद रिटर्न्स और रिस्क, इन तीन चीज़ों के ऊपर ही हमारी पूरी mutual fund investment डिपेंड करती है। तो अगर मेरा टाइम ज़्यादा होगा तो मैं ज़्यादा रिस्क ले सकता हूँ, और मेरा टाइम कम होगा तो मैं कम रिस्क ले सकता हूँ। अगर आपको इतनी सी बात समझ आ गई ना, अभी हम आगे बढ़ने वाले हैं। मैंने बोला अगर मेरे पास टाइम ज़्यादा है तो ज़्यादा का मतलब क्या है? ज़्यादा का मतलब है पाँच साल से ज़्यादा। अब पाँच साल से ज़्यादा ज़्यादा होता है और पाँच साल से कम कम होता है, आप इतना समझ लो। अगर आपके पास पाँच साल से ज़्यादा का टाइम होराइजन है तो आप रिस्क ज़्यादा ले सकते हो मेरे भाई, और अगर आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हो तो आप कहाँ पे invest कर सकते हो, अब आप देखते जाइए। अगर आपके पास टाइम होराइजन ज़्यादा है तो आप लार्ज कैप में invest मत करो। अगर आपका तीन से पाँच साल का टाइम होराइजन है आप मिड कैप चूज कर लो, और पाँच साल से ऊपर है then these three options are for you. Five years plus के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा go for flexi cap funds.
अगर आपके पास पाँच साल से ज़्यादा का टाइम ड्यूरेशन है, flexi cap funds आपके लिए बहुत बढ़िया है। और प्लस अपनी सेफ्टी बढ़ानी हो तो फिर मैं आपको इंडेक्स फंड्स भी रिकमेंड कर दूंगा। अब ये इंडेक्स फंड्स क्या होते हैं जल्दी से समझते हैं। देखिए, हमें ना दो चीज़ें समझनी है। एक होते हैं एक्टिव फंड्स, जिन्हें एक्टिवली मैनेज किया जाता है, और इसके लिए थोड़ी सी फीस, जो कि आप कह सकते हो कि एक्सपेंस रेशियो होता है, वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है। एक होते हैं पैसिव फंड्स। पैसिव फंड्स का मतलब क्या होता है कि इनको ज़्यादा मैनेज करने की ज़रूरत नहीं होती। क्यों नहीं होती? ऐसा नहीं है कि आपका पैसा वेस्ट होगा। क्यों नहीं होती? एग्जाम्पल, आप निफ्टी 50 के हिसाब से invest करते हो या निफ्टी नेक्स्ट 50 के हिसाब से invest करते हो, तो निफ्टी 50 के अंदर जो 50 कंपनी है सारा पैसा उन्हीं में लगना है और उसी प्रपोर्शन में लगना है जिस प्रपोर्शन के अंदर वो निफ्टी 50 के अंदर है। तो यहाँ पे जो ये पैसिव फंड्स हो गए, बेसिकली इंडेक्स फंड्स बहुत पॉपुलर हो रहे हैं क्योंकि इसके अंदर फीस कम होती है और पैसा इंडिया की टॉप 50 कंपनीज में लग रहा है। तो ऐसा वॉरेन बफे ने एक बार एक शर्त रखी थी। एक उन्होंने फंड हाउस को बोला कि तुम एस एन पी 500, जैसे इंडिया के अंदर निफ्टी 50 है, यूएस के अंदर होता है एस एंड पी 500 इंडेक्स है, इसमें 500 कंपनीज है। तुम कुछ कर लो, तुम एस एन पी 500 की रिटर्न्स को बीट नहीं कर सकते। अब ये जो शर्त लगी, इसका रिजल्ट ये आया कि Warren Buffett was right. Index की रिटर्न्स ने एक्टिवली मैनेज फंड की रिटर्न को बीट कर दिया। तो इंडेक्स के अंदर रिटर्न्स अच्छी मिलती हैं। आप चाहो तो सबसे पहले investing इंडेक्स से शुरू कर सकते हो, और अगर आपका टाइम होराइजन ज़्यादा है तो इंडेक्स के अलावा भी आप बढ़ सकते हो। क्यों? क्योंकि फिर वहाँ पे होराइजन बड़ा हो जाता है इन टर्म्स ऑफ कंपनीज। यहाँ पे सिर्फ टॉप 50 कंपनीज थी, बट कोई ऐसी कंपनी है जो टॉप 50 के अंदर आ सकती है, आज नहीं है तो 5 साल में आ सकती है। तो एक फंड मैनेजर दिमाग लगा के उसे चूज कर सकता है, और हो सकता है जब हमारा होराइजन बड़ा है तो फ्लेक्सी कैप के रिटर्न्स बहुत अच्छी आपको रिटर्न्स प्रोड्यूस करके दें। तो अब आपको ये चीज़ समझ आ गई। अब लार्ज कैप में मैंने मना किया था, क्यों मना किया था? क्योंकि भैया अगर मुझे लार्ज कैप में ही invest करना है तो मैं इंडेक्स में करूंगा ना। जो इंडेक्स investing है, अगर मेरे को लार्ज कैप में ही करना है तो निफ्टी 50 से बढ़िया क्या है भाई? निफ्टी 50 में पैसा डाल दिया, इंडिया की टॉप 50 कंपनीज, डाइवर्सिफिकेशन भी हो गया, एक्सपेंस रेशियो भी कम लगा। तो लार्ज कैप के नाम पे मैं एक्सपेंस रेशियो भी ज़्यादा दूं। तो अब आप थोड़ा सा दिमाग और थोड़ी सी समझदारी के साथ mutual fund को चूज करने का डिसीजन ले सकते हो। अब आप, जैसे मैंने बोला भाई फ्लेक्सी कैप कंपनी कौन सी अच्छी हो सकती है, again choose a screener. Screener पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो Tickertape पे एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे सब कुछ हटा देता हूँ, मैं रीसेट ऑल कर देता हूँ, जस्ट अ सेकेंड।
Okay, can you see the screen? या परफेक्ट। ओके, तो हमने रीसेट कर दिया है। अब हम आ जाते हैं, सबसे पहले हम इक्विटी के लिए इंटरेस्टेड हैं, तो इक्विटी के अंदर हमने बोला flexi cap funds. Okay, we can see flexi cap funds now. अब इसके अंदर आप यहाँ पर फंड्स देख रहे हो, यहाँ पे सी ए जी आर देख रहे हो। मैं कहूँगा तीन साल की जगह कम से कम पाँच साल की तो आप देखिए, आपको जो कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट है वो कम से कम पाँच साल की देखनी चाहिए। तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा ऑप्शन रिटर्न्स में आप सी ए जी आर, यहाँ पे एग्जांपल के लिए पाँच साल भी आएगा ऑप्शन, ये फाइव इयर्स आ गया। तो मैं दस साल क्यों नहीं चूज़ कर रहा, हो सकता है कुछ फंड्स ऐसे हों जो दस साल पुराने हो ना, आप चाहें तो वो भी चूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। अब आप देखिए, तो हमें सिर्फ और सिर्फ तीन साल से मतलब नहीं है। आप देखिए एक फंड जो दिखा रहा है कोटक का flexi cap fund, जिसने तीन साल में तेरह परसेंट रिटर्न प्रोड्यूस करी है, उसने पाँच साल में सिर्फ सेवन परसेंट करी है। सो जो पाँच साल में अच्छा परफॉर्म कर रहा है वो हमारे लिए ज़्यादा बेटर है। अब क्वांट flexi cap funds ने पिछले तीन साल में thirty eight percent return produce करी है, जो कि अगर हम यहाँ पर देखें पाँच साल में नाइनटीन परसेंट है। अब नाइनटीन परसेंट की रिटर्न पाँच साल में एक अच्छी रिटर्न मानी जाती है। अब मुझे ये देखना है कि इसका एक्सपेंस रेशियो क्या है, ज़ीरो पॉइंट फाइव एट आ गया। ओके, तो मैंने दस साल का आपको एग्जांपल दिया था, हो सकता है वो फंड दस साल पुराना ना भी हो। अब हमने एक और चीज़ की भी बात करी थी, वो भी हम यहाँ पे फिल्टर लगा देते हैं, and that was exit load. तो एग्जिट लोड भी देख लेते हैं यहाँ पर, तो एग्जिट लोड अभी यहाँ पर हमें नहीं दिख रहा है। अब इस फंड की अगर आप investment करना चाहते हैं इस फंड के अंदर, तो आपको क्या देखना है यहाँ पर, बेसिकली यहाँ पे कुछ चेकलिस्ट मिल जाएंगी। अगर आप वो चेकलिस्ट देख के investment करोगे तो आपके लिए बेटर है कि भैया इसका एक्सपेंस रेशियो ठीक है, रिटर्न्स एफडी से अच्छा है, रेड फ्लैग नहीं है, रिटर्न्स अच्छे प्रोड्यूस कर रखे हैं। उसके बाद आप इनका थोड़ा सा ना फंड मैनेजर चेक करो, जो भी इस फंड को रन कर रहे हैं वो है कौन और उनकी प्रोफाइल क्या है। तो यहाँ पे जैसे अंकित नाम आ गया, यहाँ पे अंकित पांडे, संदीप टंडन, संजीव शर्मा, ठीक है, वसब सहगल। तो इनका ए यू एम कितना है, ग्यारह हज़ार करोड़ मैनेज कर रहे हैं आदमी, चौदह सौ करोड़ रुपए मैनेज कर रहे हैं ये, ऑलमोस्ट दस हज़ार करोड़, ग्यारह हज़ार करोड़, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट को मैनेज कर रहे हैं। उसके बाद आप यहाँ पर पीयर कंपैरिजन भी देख सकते हो कि इस फंड के अलावा आपके पास और क्या ऑप्शंस हैं। तो आपको मान लीजिए कोटक flexi cap fund मिलता है, एच डी एफ सी मिलता है, फिर उनकी रिटर्न्स क्या रही हैं, क्या परफॉर्मेंस रही है, वो भी आपको दिख रही है। So you can do a peer comparison and then you can decide कि आपको कहाँ पर investment करना है। सो बेसिकली मैंने एक एग्जाम्पल दिया, this is not any advice कि आप इस फंड में पैसा लगाओ, अपनी एनालिसिस के बाद ही आप पैसा लगाना। आप जब भी आपको invest करना है, you यू आप कैसे करोगे mutual fund में investment? आप सिंपली अपने डीमेट अकाउंट से कर सकते हो। मैंने आपको बताया हुआ, आप Upstox पर जाके अपना फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। तो एग्जाम्पल के लिए Upstox पर जब आप डिस्कवर पर जाते हो आपको mutual fund दिखता है। अब mutual fund के अंदर आपने यहाँ पर जो भी mutual fund चूज किया उसे देख सकते हो। इसके अलावा अगर आपको इंडेक्स फंड देखना है वहाँ पे, या फिर आप सेक्टर वाइज इंटरेस्टेड हो, तो आप उस तरीके से भी चूज कर सकते हो mutual fund को। एंड जो भी फंड आ रहा है उसको आप सर्च करके you can invest there. So example के लिए आ, हमने यहाँ पे बात ही करी थी, तो अगर आप पीयर कंपैरिजन की भी बात करते हो तो यू कैन चेक कि भाई मुझे क्वांट की जगह कोटक को भी एक बार चेक करना है। So you can definitely go ahead with Kotak. आप यहाँ पे कोटक का भी चेक कर सकते हो कि भाई इसका यहाँ पे investment चेकलिस्ट क्या है, रिटर्न्स क्या है, एक्सपेंस रेशियो क्या है, एंड कोई रेड फ्लैग तो नहीं है। सो, आप जैसे मैंने बताया कि आप खुद से अपने mutual fund investment कर सकते हो, तो इसके लिए आपको किसी की जरूरत नहीं है। अब देखिए क्या है, यहाँ पर एक और कंसेप्ट है, वो भी मैं आपको जल्दी से समझा देता हूँ। कुछ लोग कहते हैं SIP करें या लमसम investment करें। अब यहाँ पर एक चीज आपको अपने आप से पूछनी है, पहली बात तो आप डेफिनेटली मार्केट को देखो। SIP जब आप कर रहे हो तो आप मार्केट वॉलेटिलिटी से प्रोटेक्टेड हो, बट आप लमसम तब कर सकते हो जब आपको लगे यार बाजार तो बहुत ही ज़्यादा टूटा हुआ है। अगर बाजार बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है, एग्जाम्पल आपने कोरोना वायरस के टाइम में देखा बाजार बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है, आपने उठा के आपके पास एग्जाम्पल पाँच लाख रुपए थे, आपने उठा के डाल दिया यार मुझे इस पाँच लाख की आज जरूरत नहीं है, बट ओवर द ईयर्स मुझे पता है अच्छी रिटर्न्स मिलेंगे क्योंकि बाजार आज बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है। उस टाइम पे SIP से ज़्यादा फायदा लमसम का हो जाएगा। अब इसके लिए एग्जाम्पल, क्योंकि हम SIP का ले रहे हैं, मैं एक आपके लिए यहाँ पर एक SIP कैलकुलेटर भी खोल देता हूँ। सो Upstox पर ही जाके जब आप अपना अकाउंट खुलवा लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा मैं Upstox का, अगर आपके पास अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है Upstox पर। So you can open your free demat account. यहाँ पे मैं Upstox को क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि इनकी कोई भी एनुअल मेंटेनेंस फीस भी नहीं होती। कई बार लोग कहते हैं कि अभी हमने कहीं अकाउंट खुलवाया था और वहाँ पे मेरे को एनुअल मेंटेनेंस फीस लग रही है बहुत ज़्यादा। तो Upstox का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, फ्री में अकाउंट खुलता है और कभी Lifetime कोई फीस नहीं ली जाती। So this is a very good broker, क्योंकि डिस्काउंट ब्रोकर्स भी इनकी फीस भी कम होती है। सो, यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिया हुआ है, किसी ने पाँच लाख रुपए invest कर दिया एक बार में और एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हमने उसकी लगा दी भाई पंद्रह परसेंट कि ओवर द ईयर्स उसे पंद्रह परसेंट आएगा। आप flexi cap funds में जाके देख सकते हो कि पंद्रह परसेंट के से ज़्यादा भी रिटर्न्स कई फंड्स ने दिए हैं, बट हम एक मॉडरेट रिटर्न पंद्रह परसेंट लेके चलते हैं, निफ्टी ने भी दिया है तो इंडेक्स से भी मिल जाएगी वो, और उसने invest करके भूल गया वो। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए उसने अपने फ्यूचर के लिए, रिटायरमेंट के लिए, बच्चों के लिए investment कर दी और उसने तीस साल के लिए investment कर दी, तो उसका पाँच लाख रुपए एक ही बार invest किया, invest करके भूल गया, वो कितना पैसा हो जाएगा? यहाँ पर आप देख सकते हो तीन करोड़ इकतीस लाख रुपए। और अगर एक परसेंट की रिटर्न से क्या होता है, जादू देखना चाहोगे, पंद्रह की जगह अगर सोलह परसेंट की रिटर्न मिलती तो सीधा एक करोड़ रुपए की जंप है वो, चार करोड़ हो गया। और यहाँ पर अगर आपकी सिलेक्शन अच्छी है और अट्ठारह परसेंट की रिटर्न अगर आपको मिल गई सी ए जी आर, तो कंपाउंडिंग का जादू ये है कि पाँच लाख सात करोड़ रुपए हो सकते हैं। सो, मार्केट अगर बहुत ज़्यादा आपको गिरती हुई दिखती है, you can go for lump sum. And अगर आपको लगता नहीं यार हर महीने मेरी सैलरी आती है और मैं एक एग्जाम्पल के लिए कोई भी अमाउंट, आप कहते हो जी मैं पाँच हज़ार रुपये हर महीने invest कर सकता हूँ, अब वो पाँच सौ भी हो सकता है, मैं पाँच सौ का भी दिखाऊंगा आपको, तो जादू ये दिखेगा कि पाँच सौ रुपये भी हर महीने invest करके अगर आपको अठारह परसेंट की रिटर्न मिल गई, आपने एग्रेसिवली invest कर रहे हो, आपने स्मॉल कैप फंड्स में invest किया, अठारह परसेंट से ज़्यादा भी मिल सकती है, मैं आपको दिखा सकता हूँ अभी। तो यहाँ पे सेवेंटी वन लाख रुपीज़ होता है वो। तो पाँच सौ रुपया जो आज की डेट में आपको लगता है अरे क्या ही है, एक बर्गर पिज़्ज़ा में निकल गया, वो सेवेंटी वन लाख रुपीज़ बन सकता है अगर आज से ही आप ये डिसीजन लो invest करने का। And if you are thinking about a future, see if you actively invest in an S I P, example के लिए पाँच हज़ार रुपये, तो वो अगेन सात करोड़ की रकम है। अब यहाँ पे हमने इन्फ्लेशन एडजस्ट नहीं किया, इसका मतलब यह है कि डेफिनेटली यार सात करोड़ रुपए मिलेगा भी तो तीस साल के बाद, होगा भी तो तीस साल के बाद। तो तीस साल के बाद सात करोड़ रुपया आज का सात करोड़ नहीं होगा, हो सकता है वो आज का आपको कम दिखे क्योंकि इन्फ्लेशन एडजस्ट होगा, बट फिर भी ये बहुत बड़ा अमाउंट होगा क्योंकि आप तो हर महीने पाँच पाँच हज़ार करके जमा करते गए ना। कोई इंसान का भाई पाँच हज़ार छोड़ो मैं दो हज़ार कर सकता हूँ, तो दो हज़ार ही सही है यार। दो हज़ार रुपये की investment भी दो करोड़ ऑलमोस्ट तीन करोड़ होती है। आप देखो टू करोड़ एटी सिक्स लाख सही है अगर आप आज से investment शुरू करते हो तो। और यहाँ पर एक हमने वीडियो बनाया था, अगर आपने नहीं देखा तो एक Financial एजुकेशन के ऊपर बहुत अच्छा वीडियो है कि आप जितना लेट शुरू करते हो उतना पीछे रह जाते हो। आई बटन पे लिंक आप जाके ज़रूर देखिएगा कि अमीर लोग अमीर क्यों बन रहे हैं। So it is a very interesting video. Finally I hope आपको इस सीरीज़ में बहुत मज़ा आ रहा होगा, बहुत कुछ सीखने को मिल रहा होगा। Mutual funds को समझाने की मैंने काफ़ी कोशिश करी आज आपको। अब फाइनली अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी, वैल्यूएबल लगी, तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। एक और चीज़ है, mutual funds के ऊपर हमने एक और वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने आपकी गोल प्लानिंग भी कराई हुई है। अगर आपको गोल प्लानिंग करनी है वो वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आई बटन पे लिंक दे दूंगा, उस वीडियो को भी आप जाकर देख सकते हो। जो आज आपको हाइब्रिड और डेट को अगर आपको डिटेल में समझना था, उसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लिया हुआ क्योंकि ये क्रैश कोर्स का पार्ट है, थोड़ा टाइम मैं कम ले सकता था, बट फिर भी वीडियो लंबी बन जाती है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करने के लिए। So you can definitely watch that video. अगर आपको गोल प्लानिंग करनी है, go and watch that video जो आई बटन पे लिंक है। इनफैक्ट मैं एंड स्क्रीन पर भी उसी का आपको, अ, लिंक डाल दूंगा, you can see that video. So I hope you enjoyed this video, share this video, अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए। कुछ सवाल है आप कमेंट्स कीजिए, नेक्स्ट वीडियोस में हम उनका आंसर देने की कोशिश करेंगे। एंड अगर आपके पास Upstox पर अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। और अगर आपको अपनी, अ, खुद से स्क्रीनिंग करनी है, चूज करना है right mutual fund, you can use Tickertape. Tickertape का भी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। So I will see you in the next video. Till that time, you go self made.
एक बोनस टिप भी दे ही देता हूं मैं आपको जाते जाते। कई लोग ना आपको बोलेंगे सर आप ना फंड ऑफ फंड में पैसा लगा लो, mutual fund तो बहुत लोग बेच रहे हैं मार्केट में। अब ये फंड ऑफ फंड क्या होता है आपको कंफ्यूजिंग लगेगा, बट वो आपको पता है कैसे एक्सप्लेन करेंगे। फंड ऑफ फंड का मतलब सर क्या है कि आप एक mutual fund में क्यों पैसा लगा रहे हो, आप पांच mutual fund में पैसा लगा सकते हो, तो कहीं तो अच्छी रिटर्न्स मिलेगी, तो आपको रिटर्न्स बहुत अच्छी मिलेंगी। उस इंसान को बोलना भैया घना मूर्ख बना रहे हो आप हमें। पहले तो वो पांचों जो mutual funds हैं उनका भी एक्सपेंस रेशियो होगा, अब आपने सीख लिया ना, और फिर अब इस फंड ऑफ फंड का भी एक्सपेंस रेशियो दूं मैं, दो दो बार एक्सपेंस रेशियो, क्या बात है। आप मेरी वीडियो शेयर कर देना, आपको भी समझ आ गया होगा कि कैसे investment करना है, और उन्हें भी समझ आ जाएगा कि अब आप लोग मूर्ख नहीं बनेंगे।